हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है Magnet Brains Hindi में, जो आपको प्रोवाइड करता है सातवीं से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर आपको फ्री करवाया गया और कह दिया जाए भाई बाकियों के लिए सब्सक्रिप्शन लो, कोई सा चार्ज पे करो तब जाके आपको कंप्लीट वीडियोस मिलेगी। तो भाई ऐसा यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ आपको मिलता है best quality content, complete content, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी इसका कोई भी किसी तरह का चार्ज आपको नहीं पे करना। भाई ये तो बहुत अच्छी बात है। चलो इसी बात के साथ करते हैं आज के सेशन को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन, जो कि कक्षा 10वीं का पार्ट 13 है, और इसके करने वाले हैं हम MCQs क्वेश्चंस। ओके, यानी यहाँ पर हम इसके देख देखेंगे इसके बहुविकल्पीय प्रश्न कैसे कैसे किस किस टाइप के इंपॉर्टेंट वाले हैं। आपको जैसा कि पता है कि भाई इस बार बोर्ड में, इस बार क्या बोर्ड्स में आजकल भाई MCQs यानी बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो भाई ये भी हमें आना चाहिए। तो इसके प्रैक्टिस करने की जिम्मेदारी भी हमारी है। ओके, तो हम यहाँ पर अपनी जिम्मेदारी पूरी करवा रहे हैं, यानी कि हम आपके लिए बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन चुन के लेकर आए हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही बेहतरीन है। तो भाई प्रैक्टिस करना जरूरी है आपके लिए। ओके, तो ये आपके लिए लेके आए हैं। और हाँ, इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इससे पहले इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ चुके हैं। तो इस चैप्टर के लिए हमने इस चैप्टर का सबसे पहले हम इसके कॉन्सेप्ट वीडियो हम कर चुके हैं, यानी इसके सारे रूल रेगुलेशन हम पढ़ चुके हैं, और साथ ही साथ इसके एनसीईआरटी का पूरा सॉल्यूशन भी कर चुके हैं। यानी एनसीईआरटी के जितने भी प्रश्नावली के क्वेश्चन हैं, चाहे उदाहरण के क्वेश्चन हैं, हर चीज़ को बिल्कुल बेसिक तरीके से हमने कंप्लीट कर लिया। ओके, तो जिसने वो नहीं देखा है तो भाई बिल्कुल देख लेना, और जिसने देख लिया है तो उसके तो भाई कहते हैं वो तो एक्सपर्ट हो ही चुका है और वो तो आंसर अब अपने आप देगा। ठीक है, वो वीडियो पॉज करके और आंसर खुद से ट्राई करेगा। यानी हम जैसे ही क्वेश्चन पे आएंगे मैं इस क्वेश्चन को बताऊंगा, उससे पहले आप खुद से भी ट्राई कर लेना। अगर आपको आता होगा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फिर हम तो बता ही रहे हैं। ओके, यानी यहाँ पर आप अपनी प्रैक्टिस भी कर सकते हो और चीज़ें सीख भी सकते हो। डन, चलो भाई करते हैं सेशन को स्टार्ट और देखते हैं भाई किस किस टाइप के क्वेश्चन हैं। हाँ जी, तो यहाँ पर आते हैं सबसे पहले प्रश्न नंबर 1 में, और पहला क्वेश्चन क्या कहता है भाई, एक गोले का व्यास 6 सेंटीमीटर है और उसे पिघलाकर 2 मिलीमीटर व्यास का एक तार बनाया गया है, तो तार की लंबाई हमें ज्ञात करनी है। यानी कि इसने कहा है एक गोला है जो कि इसकी त्रिज्या कितनी है, 3 सेंटीमीटर है, क्योंकि व्यास 6 है तो त्रिज्या तो 3 सेंटीमीटर होगा। ओके, भाई इसकी त्रिज्या 3 सेंटीमीटर और इससे बनाया गया है, इससे बनाया गया है एक तार बनाई गई है। ठीक है, ये तार बनाई गई है। अब ये तार का जो व्यास है वो दे रखा है भाई 2 मिलीमीटर। भाई तार का व्यास कितना है, 2 मिलीमीटर। और मैं आपको बताऊं भाई मिलीमीटर और सेंटीमीटर में क्या रिलेशन होता है, तो भाई 1 सेंटीमीटर में होता है 10 मिलीमीटर, यही होता है। ओके भाई, 1 सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होता है, ये याद रखना। अब इसने कहा है इसका व्यास जो है वो 2 मिलीमीटर है, यानी इसका व्यास जो है ये पूरा जो है ये कितना है, ये भाई 2 मिलीमीटर है।
ठीक है भाई, दो एम एम दे रखा है। ओके, अब हमें बताना है इसको पिघला के जब ये तार बनाई गई थी तो इस तार की लंबाई कितनी होगी। देखो एक चीज़ तो कंफर्म है भाई, इससे अगर पिघला के ये बनाया गया है यानी इसका और इसका आयतन तो बराबर होगा भाई, दोनों का आयतन सेम होगा। डन, चलो ठीक है। अब जब दोनों का आयतन सेम होगा तो दोनों का आयतन को सामने सामने लिखते हैं और उसके बाद फिर हम आराम से इसकी लंबाई ज्ञात कर पाएंगे। और देखिए कैसे, तो यहाँ की मैं बात करूं कि भाई अगर मैं कहूं इसकी त्रिज्या आर है, यानी ये आ गया हमारे पास आर, भाई मैं इसको कैपिटल आर ले लेता हूँ भाई, ये कैपिटल आर है जो कि तीन सेंटीमीटर आ गया। इसकी बात करें तो इसका स्मॉल आर आएगा, आर आएगा क्यों? क्योंकि भाई छोटा है ना, छोटा ले लेते हैं भाई। इसका व्यास दो है तो त्रिज्या कितनी आएगी, तो भाई एक एम एम आएगा, एक एम एम कह देंगे, ठीक है। और इसको हम कह सकते हैं जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर भी कह सकते हैं भाई, ये भी कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसको अगर मैं दस से भाग करता हूं तो वो सेंटीमीटर में आएगा। ओके, और उसके साथ साथ एच क्या है ये तो हमें ज्ञात करना है। एच क्या है भाई, एच इसकी लंबाई है, ये हमें ज्ञात करना है। ओके, अब हमें पता है इससे इसको पिघला के बनाया गया है, यानी हम कह सकते हैं भाई गोले का आयतन यानी फोर बाई थ्री और पाई आर क्यूब जो है ये बराबर होगा इसके आयतन के, जो कि क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है। भाई ये दोनों आपस में बराबर होंगे। डन। अब कुछ कट रहा है तो भाई बिल्कुल पाई से पाई कट गया। और भाई फोर बाई थ्री आर की जगह भाई कितना है, तो भाई आर हमारे पास तीन है, तो ये तीन गुने में तीन गुने में तीन लिखा हमने। बराबर में यहाँ पर इस आर की बात की जाए तो भाई जीरो पॉइंट वन है, तो जीरो पॉइंट वन गुने में जीरो पॉइंट वन लिखा गया। और भाई साथ में एच है तो एच रहने दिया, ठीक है। इस तीन से ये तीन कट गया, डन। अब भाई चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह छत्तीस, तो ये छत्तीस आ गया, ठीक है भाई। अब इसकी बात करें तो ये नीचे आएगा, नीचे कितना आ रहा है तो जीरो पॉइंट वन गुने में जीरो पॉइंट वन, ठीक है भाई। जीरो पॉइंट वन से क्या तात्पर्य है, तो भाई जीरो पॉइंट वन की मैं बात करूं तो इसका मतलब होता है एक बटे दस, भाई यही होता है भाई। पॉइंट हटाओगे तो नीचे जीरो लग जाएगा, नीचे दस आ जाएगा, डन। तो भाई इसी को मैं क्या ऐसे लिख सकता हूं, इसी को एक बटे में दस यानी जीरो ऊपर आएगा, इसको भी लिखेंगे एक बटे में दस यानी जीरो ऊपर आएगा। यानी अब मैं कह सकता हूं इतने सेंटीमीटर ये आ चुका है एच, भाई ये एच आ चुका है। अब भाई इस सेंटीमीटर को हमें किस में कन्वर्ट करना है भाई, मीटर में, क्योंकि आंसर तो मीटर में है भाई, आंसर मीटर में है तो इसे मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो भाई हमने क्या किया, इसको सौ से भाग कर दिया, क्योंकि एक एकम एक तो एक ही था, ठीक है ना। इसको अगर मैं सौ से भाग करता हूं तो भाग करते ही ये मीटर में बदलेगा और दो जीरो से दो जीरो गया, छत्तीस मीटर इसका आंसर आ गया। यानी इस तार की लंबाई कितनी आ रही है, छत्तीस मीटर, डन। तो यहां पर हमने देखा इसका थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है जो कि छत्तीस मीटर है। अब इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो हमने चेक किया तो भाई ये बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, तो यहाँ आपने देख लिया भाई किस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई एक गोले को पिघलाकर तार में बदला जा रहा है तो भाई उस कंडीशन में तार की लंबाई क्या होगी। बस एक बात ध्यान रखना भाई, इसको पिघलाकर ये बनाया है तो दोनों का आयतन बराबर होगा और आयतन को रखा बराबर अपने आप वैल्यूज आएगी, डन। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो किस टाइप का और कैसे, उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करने वाले हैं।
हाँ जी, तो यहाँ पर हम देखते हैं भाई प्रश्न नंबर सेकंड, और सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है, तो भाई एक दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक धातु के गोले को पिघलाकर तीन सेंटीमीटर ऊंचाई तथा तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले छोटे छोटे शंकु में बनाए जाते हैं। ठीक है भाई, भाई इसने क्या किया, एक इतने एक गोले को पिघलाकर छोटे छोटे शंकु बनाए गए हैं। डन, चलो ठीक है। तो शंकुओं की संख्या हमें ज्ञात करनी है। जैसे कि हम देख पा रहे हैं कि भाई एक गोला ही आ गया, इस गोले की जो त्रिज्या है वो कितनी है, दस दशमलव पाँच है। भाई गोले की त्रिज्या जो है वो दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। चलो भाई ये चीज आ गया। अब इसको पिघलाकर शंकु बनाए गए हैं बहुत सारे, ठीक है भाई। ये शंकु मैंने यहाँ पर लिखा, बनाया। अभी शंकु की बात की जाए तो इसको, इसके तीन सेंटीमीटर ऊंचाई है, यानी मैंने इसको देखा तो भाई इसकी ऊंचाई जो है वो तीन है, ठीक है भाई। और इसकी त्रिज्या की बात की जाए तो तीन पॉइंट पाँच है, तो इसकी त्रिज्या जो है वो तीन पॉइंट पाँच है, ठीक है भाई। ये बात यहाँ पर आ गई है, डन। अब हमें बताना है इसको पिघलाकर अगर आप शंकु बनाते हो तो कितने शंकु बन सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैंने देखा भाई ये इसके अंदर इसकी त्रिज्या कितनी आ रही है, तो इसकी त्रिज्या है दस दशमलव पाँच, और मैंने बता रखा है आपको जब भी दस दशमलव पाँच दिखे तो उससे इक्कीस बटे दो कर देना। भाई जब भी दस दशमलव पाँच दिखे आपको उसको इक्कीस बटे दो कर देना, सॉल्यूशन बड़े आराम से होगा। ओके, मतलब बहुत आसानी से सॉल्यूशन हो पाएगा, कट पाएगी वैल्यूज। इसकी बात की जाए तो यहाँ पर भाई इसमें देखा तो एच जो है वो कितना है, तीन है, और इसके आर की बात की जाए, ये छोटा आर है, ये कितना है, तीन दशमलव पाँच है, और इसको भी हम लिख सकते हैं सात बटे दो लिख सकते हैं, इसको भाग करोगे तो तीन दशमलव पाँच ही आएगा। तो याद रखना जब भी तीन पॉइंट पाँच दिखे उसे सात बटे दो लिखना, इसमें भी सॉल्यूशन ईजी तरीके से होगा। ओके, तो यहाँ पर ये भी सेंटीमीटर में आ गया और ये भी सेंटीमीटर में आ गया। अब हमें पता है कि भाई इसका और इसका आयतन बराबर होगा, ऐसे बहुत सारे होंगे तब, ठीक है। यानी कि मैं लिख सकता हूं गोले का आयतन होता है four by three pi r cube, भाई ये वाला आर होगा इसका, इसका तो बड़ा आर है ना, ये पाई आर क्यूब आएगा, बराबर में आएगा शंकु का आयतन जो कि होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। लेकिन ये बहुत सारे हैं, मतलब एन संख्याएं हैं इसकी, ठीक है, ये एन संख्या है। अब देखते हैं कुछ कट रहा है क्या, तो भाई पाई से पाई कट गया, ठीक है, इस तीन से तीन कट गया, अब जो बचा उसको इधर भेजते हैं। तो भाई चार आर स्क्वायर, आर कितना है, तो भाई आर हमें दे रखा है दस पॉइंट पाँच दे रखा है, यानी कि इक्कीस बटे में दो गुने में इक्कीस बटे में दो गुने में इक्कीस बटे में दो आ गया, ठीक है। नीचे की बात करें तो भाई यहाँ पर भाई आर स्क्वायर है, आर कितना है सात बटे में दो, यानी सात बटे दो गुने में सात बटे दो, और भाई एच है, एच कितना है तो तीन है, तो तीन लिख दिया, डन। ये चीज आ गई है। जो कटता है उसे काटते हैं, क्या कट रहा है भाई, ये दो दो से दो दो कट गए हैं, ठीक है। अब यहाँ से सात तिया इक्कीस कट गया है और सात तिया इक्कीस कट गया है, ठीक है। इस तीन से ये तीन कट चुका है और बचा क्या है, तो भाई ये यहाँ पर एन है, ठीक है। और यहाँ पर आप देखते हो इस दो से दो दूनी चार भी कट गया है, ओके। अब यहाँ पर देख पा रहे हो इक्कीस तिया तिरसठ आ रहा है, और तिरसठ को दो से गुना करोगे तो कितना आएगा, तो तिरसठ दूनी एक सौ छब्बीस आएगा। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं भाई 126 ये एन का मान आ गया। यानी कि अगर आप इसको पिघलाकर शंकु बनाओगे तो टोटल कितने शंकु बनेंगे, तो एन ही तो नंबर ऑफ शंकु था, ठीक है, और वो कितना 126। यानी कि हमने देखा सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है जिसमें 126 आ चुका है। अब इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो हमने इसे चेक किया तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, तो यहाँ पर देखा भाई ये आंसर यहाँ बिल्कुल फिनिश होता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और ये भी आपको आना चाहिए था। ओके, तो भाई इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो किस टाइप का है और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व कर रहे हैं। हाँ जी, तो यहाँ है प्रश्न नंबर तीन और ये क्या कहता है, तो भाई ये कहता है एक ठोस का निचला सिरा अर्धगोले के आकार का है, ठीक है, अर्धगोलाकार है, तथा ऊपरी सिरा जो है शंक्वाकार है। यानी कि भाई आकृति कैसी हो रही है, नीचे अर्धगोला है, ठीक है भाई मैंने अर्धगोला बनाया नीचे, और ऊपर जो है वो शंकु के आकार का है, मतलब कुछ ऐसा आ गया, ठीक है, ये आ गया हमारे पास शंकु आकार है। यदि दोनों भागों के पृष्ठ क्षेत्रफल समान है, यानी कि इस शंकु का और इसका दोनों का पृष्ठ क्षेत्रफल क्या है वो बराबर है, ठीक है, तो इसके शंक्वाकार भाग की त्रिज्या और ऊंचाई का अनुपात बताना है। मतलब हमें इसमें, जैसे कि मैंने माना इसकी ऊंचाई क्या है, ये एच है, ठीक है, और इसकी त्रिज्या जो है वो आर है, ठीक है। अब हमें बताना है कि भाई क्या क्या त्रिज्या और ऊंचाई का अनुपात, यानी कि भाई आर बटे एच का मान हमें ज्ञात करना है कितना होगा। डन भाई, आर बटे एच का मान ज्ञात करना है कितना होगा। और देखो एक कंडीशन दे रखी है क्या कि भाई इन दोनों सिरों, दोनों भागों का पृष्ठ क्षेत्रफल समान है, यानी कि अगर मैं कहूं कि भाई इसकी बात करूं, इसका पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा भाई, इसका ये बोला जाए तो शंकु का, तो शंकु का पृष्ठ क्षेत्रफल होता है पाई आर एल, ठीक है। और नीचे वाले की बात की जाए ये भी बराबर है भाई, ये बराबर है किसके भाई, टू पाई आर, ठीक है भाई, sorry two pi R square ये आएगा भाई, यही था हमारे पास। भाई नीचे वाले का पृष्ठ क्षेत्रफल यानी कि इसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल है, क्योंकि इसमें ढक्कन तो है नहीं तो वक्र ही लगेगा। वक्र कितना है, दो पाई आर स्क्वायर, और ऊपर जो हमारा शंकु है उसका वक्र कितना होता है, पाई आर एल होता है। डन, चलो ठीक है। अब देखते हैं कुछ काटते हैं, कट रहा है क्या, तो यहाँ हमने देखा पाई से पाई कट गया है और एक आर से एक आर कट गया और एल का मान कितना आ गया है, दो आर आ गया। भाई ये बात आ गई है, एल का मान दो आर आ गया, और एल क्या था हमारा, एल ये है हमारी तिर्यक ऊंचाई। डन, चलो ठीक है। और हमें ज्ञात तो आर और एच करना था, अभी तो फिलहाल एल और आर आया है, तो भाई बिल्कुल निकालेंगे। तो जैसा कि हमें पता है एल का स्क्वायर जो होता है वो आर का स्क्वायर प्लस में एच के स्क्वायर के बराबर होता है, भाई यही होता है। डन। अब भाई एल का मान दो आर आर है, इसको उठा के यहाँ पर रख देते हैं। भाई दो आर को जैसे ही मैंने यहाँ रखा तो ये दो आर का वर्ग है बराबर में आर का वर्ग है प्लस में एच का वर्ग है, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, चार आर का स्क्वायर हो जाएगा बराबर में आर का स्क्वायर हो जाएगा प्लस में एच का स्क्वायर आ गया।
ठीक है भाई, ये चीज आ गया। अभी इस आर स्क्वायर को इधर लाके मैं घटा देता हूँ, तो घटाते ही क्या आएगा भाई, एक आर स्क्वायर चार आर स्क्वायर में जाएगा तो तीन आर स्क्वायर बचेगा। अब बराबर में एच स्क्वायर आ गया। ठीक है भाई, अब इस हमें क्या चाहिए, आर बटे में एच चाहिए, यही है। तो इस एच को उठा के नीचे लाते हैं, इस तीन को नीचे लेके जाएंगे, यानी कि मैंने कर दिया भाई आर स्क्वायर बटे में एच स्क्वायर बराबर में एक बटे में तीन आ गया। अब भाई देखो दोनों पे स्क्वायर है, स्क्वायर हटाओगे तो क्या होगा, तो उस साइड रूट लगेगा, यही होगा। तो भाई हमने लिखा भाई आर बटे में एच जो है ये कितना आ गया है, तो भाई ये रूट में एक है जो कि एक ही होता है, रूट में तीन है तो रूट तीन होगा। यानी हमने यहाँ पर देख लिया त्रिज्या और ऊंचाई का अनुपात एक अनुपात रूट तीन आएगा, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड आता है। ठीक है भाई, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड आता है, इसको चेक करते हैं क्या ये सही है। तो हमने यहाँ पर चेक किया तो, तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, तो यहाँ हमने देखा वन अनुप सॉरी एक अनुपात रूट तीन, ये हमारा बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर आ चुका है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये क्वेश्चन बड़े प्यार से कंप्लीट हो गया है। और आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो किस टाइप का और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करेंगे। ओके चलो, हाँ जी, तो यहाँ पे हम बात करते हैं चौथा क्वेश्चन, आर त्रिज्या वाले एक ठोस गोले को पिघलाकर आर ऊंचाई वाले एक ठोस शंकु के आकार में ढाला जाता है और शंकु के आधार की त्रिज्या है, क्या होगी भाई शंकु के आधार की त्रिज्या? देखो इसने क्या कहा है, आर त्रिज्या वाला ठोस गोला है, यानी ये गोला है, ठीक है भाई, इसको पिघलाया गया है, इसको पिघलाया गया है और आर ऊंचाई वाले शंकु, मतलब यहाँ पे एक शंकु बनाया गया है, इसको पिघला के एक शंकु बनाया गया है, ठीक है, और इसकी ऊंचाई कितनी है, तो भाई इसकी ऊंचाई भी आर ही है, और इसका ये जो त्रिज्या है ये नहीं पता हमें, ये हमें ज्ञात करना है। भाई इसकी ऊंचाई आ रही है, उसका त्रिज्या हमें ज्ञात करना है। जैसा कि हमें पता है दोनों का आयतन बराबर होगा क्योंकि इसी को पिघलाकर वो बनाया गया है, यही चीज। भाई इसका आयतन क्या होगा, तो ये होगा भाई चार बटे में तीन और पाई आर क्यूब आएगा, ठीक है, और उसका आयतन कितना होगा, तो भाई एक बटे में तीन और पाई आर स्क्वायर एच आएगा, ठीक है भाई। आर कितना है उसका, तो उसका आर है कैपिटल आर, ठीक है भाई, स्क्वायर, और एच कितना है, तो भाई स्मॉल आर है। भाई ये चीज आ गया, डन। हमें ज्ञात क्या करना था, शंकु के आधार की त्रिज्या यानी ये कैपिटल आर, ये हमें ज्ञात करना है। तो भाई कुछ कट रहा है, तो भाई हाँ पाई से पाई कट गया, तीन से तीन कट गया, एक आर से एक आर कट गया, तो ये दो बच गया। अब हम देख पा रहे हैं ये कितना है, दो आर का पूरे का वर्ग लिख सकता हूं मैं यहाँ आर के बराबर। भाई ये क्या है, चार क्या होता है, दो का वर्ग होता है या आर का वर्ग तो है, तो ये हम टोटल कंबाइंड करेंगे तो दो आर का वर्ग होगा, डन। और यहाँ पर आर का वर्ग है, वर्ग हटाते इधर रूट लगेगा तो रूट लगते ही दोनों के वर्ग से वर्ग काट ही दो, भाई दो आर जो आ गया वो आर के बराबर आ गया, ठीक है। यानी कि शंकु के आधार की त्रिज्या वो आ रही है, वो टू आर आ रही है, और टू आर ऑप्शन में कौन सा है भाई, फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है जिसमें कि टू आर है। अब इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो यहाँ हमने चेक किया तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ये क्वेश्चन भी यहाँ पर समाप्त होता है, बड़े प्यार से, कोई दिक्कत नहीं हुई। ओके, तो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो किस टाइप का है और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करते हैं। ओके ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है प्रश्न नंबर पांच, और पांचवा क्वेश्चन क्या कहता है, तो भाई ये कह रहा है एक शंकु में उपस्थित पदार्थ को समान त्रिज्या के बेलन के रूप में बदला जाता है। यानी कि यहाँ पर क्या कहा, क्या कहा गया है, एक शंकु है, इसके अंदर कुछ पदार्थ भरा हुआ है, ठीक है, और इसको एक बेलन में डाल दिया गया है, ठीक है भाई, इस बेलन में डाल दिया गया है, और इसने ये कहा है कि भाई दोनों की त्रिज्या जो है वो समान है। समान कहा जाए तो भाई मैं कहता हूँ भाई इसकी त्रिज्या अगर आर है, ठीक है, तो इसकी त्रिज्या भी आर होगी। ओके, इतनी बात हो गई है। चलो अब उसके बाद इसने ये कहा है कि भाई यदि बेलन की ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर है, यानी इसने कहा कि ये बेलन की ऊंचाई अगर पाँच सेंटीमीटर है तो उस कंडीशन में आप बताइए इसकी शंकु की ऊंचाई कितनी होगी, शंकु की ऊंचाई यानी ये एच हमें ज्ञात करना है कितना होगा। अब देखो क्या है भाई, इसी का, इसी के अंदर का पदार्थ इसमें डाला है, यानी दोनों का आयतन बराबर होगा। तो आयतन बराबर तो लिखा तो हमने क्या रहा है भाई, एक बटे में तीन पाई आर स्क्वायर एच बराबर में आएगा बेलन का, बेलन क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, और एच कितना है तो भाई पांच है इसका। भाई यहाँ पर हम देख पा रहे हैं आर के वर्ग से ये कट गया, पाई से पाई कट गया, और तीन को उठा के इधर भेजेंगे तो एच का मान कितना आ जाएगा, पांच या पंद्रह आ गया। हमने यहाँ पर देखा भाई इसके एच की ऊंचाई कितनी आ गई, पंद्रह सेंटीमीटर, यानी कि सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है। और अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो किस टाइप का है। तो भाई चेक भी कर लेते हैं, चेक भी बिल्कुल ठीक है। तब आते हैं नेक्स्ट पे। हाँ जी, तो यहाँ पर नेक्स्ट छठे क्वेश्चन पे आते हैं। देखो एक चीज़ है कि आप लोग इस क्वेश्चन को खुद से भी ट्राई करो कि भाई यहाँ पर मैंने आपको दिखाया, अब इसके बाद आप इसको वीडियो पॉज करो और खुद से ट्राई करो, क्वेश्चन का आंसर निकालने की कोशिश करो। निकल जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है, और नहीं निकलता तो बाकी तो हम हैं भाई, करवा ही रहा हूँ मैं तो भाई। चलो करते हैं, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो इसने कहा भाई एक सर्कल, सर्कस का तंबू चार मीटर की ऊंचाई तक बेलन के आकार का है, ठीक है, बेलनाकार है, तथा उसके ऊपर शंकुआकार है, ठीक है। यदि उसका व्यास 105 मीटर है तथा तिर्यक ऊंचाई 40 मीटर है तो इसे बनाने में इस्तेमाल किए गए कपड़े का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। यानी कि ये कह रहा है भाई नीचे तो इस तरह का ही है, बेलन आकार का है, ये बेलन के आकार का हो गया, और इसके ऊपर ऐसे शंकु बना हुआ है, पर ये ऐसा कुछ टेंट बना रखा है इसने। ओके, अब इसने कहा तंबू चार मीटर की ऊंचाई तक है, मतलब चार मीटर की ऊंचाई तक ये इस प्रकार का है, ठीक है। उसके बाद इसने कहा है भाई तथा यदि इसका व्यास जो है 105 मीटर है, भाई इसका व्यास 105 मीटर मतलब त्रिज्या कितना होगा, तो 105 बटे में दो मीटर होगा, भाई इतना इसकी त्रिज्या है, ठीक है भाई। और इसकी तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई क्या होती है, तो भाई ये होती है स्लैंट हाइट जो कि 40 है, ठीक है भाई, ये 40 आ गया। और यहाँ से हमने इसको देखा तो ये भी त्रिज्या यहाँ पर है और ये चीज़ आ गई पूरी। ओके, अब इसमें ये कहा गया है कि भाई तो इसे बनाने में इस्तेमाल किए गए कपड़े का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल, मतलब इसको बनाने के लिए कितना क्षेत्रफल लगा। तो देखो क्या चीज़ है, एक तो इसमें बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना होगा और साथ में फिर शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना होगा, और दोनों को जोड़ोगे तभी पूरे का क्षेत्रफल निकलेगा, यही होगा। तो भाई हम देखते हैं शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, तो भाई पाई आर एल होता है।
और भाई बेलन का कितना होता है तो भाई टू पाई आर एच होता है। ये फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए, फटाफट आंसर निकलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। ओके, तो यहाँ पर देखा भाई पाई आर कॉमन आ रहा है दोनों में, भाई कॉमन ले लिया और ये बच गया एल प्लस में दो एच बच गया, ठीक है। पाई का मान कितना है तो भाई बाईस बटे सात, और त्रिज्या की बात की जाए तो कितना है तो भाई एक सौ पाँच बटे में दो है, ठीक है। एल की बात की जाए तो एल है चालीस, और एच की बात की जाए तो भाई एच कितना है तो भाई ये एच आएगा, ये आपका चार आ रखा है क्योंकि बेलन की ऊंचाई एच है, ठीक है। तो भाई एच कितना है चार। चलो भाई अब आगे सॉल्व करते हैं तो क्या आ रहा है, तो सात से जब हमने भाग किया तो सात एकम सात और सात पंचे पंद्रह आ गया, भाई दो से इसको काटा तो भाई ग्यारह आ गया, पंद्रह को ग्यारह से गुना करेंगे तो पंद्रह एकम पंद्रह यानी एक सौ पचास आ गया, और एक से करेंगे पंद्रह एकम पंद्रह आ जाएगा, एक सौ पचास और पंद्रह जोड़ा एक सौ पैंसठ। भाई ऐसे ही आपको करना है गुना, बड़े आराम से बिना कॉपी पेन ज़्यादा चलाए हुए। ओके भाई चार दूनी आठ और आठ को जब चालीस में जोड़ेंगे तो ये आएगा अड़तालीस, भाई यहाँ अड़तालीस आ गया। अब यहाँ पर हम गुना कर लेते हैं, एक सौ पैंसठ को अड़तालीस से गुना कर दिया तो कितना आएगा भाई, आठ पंचे चालीस का जीरो हासिल चार आएगा, आठ छः अड़तालीस है, अड़तालीस और चार कितना होता है भाई बावन का दो हासिल पाँच आ जाएगा, भाई ये हासिल हमने किया पाँच, ठीक है। आठ कम आठ, आठ और पाँच कितना होता है भाई तेरह होता है, ये आ गया। चार से करें तो पाँच चौक बीस का जीरो हासिल दो आएगा, छः चौक चौबीस पच्चीस छब्बीस का छः हासिल दो आएगा, और चार कम चार दो छः आ जाएगा। अब इसको देखा तो भाई जीरो आ रहा है, दो आ रहा है, छः तीन नौ आ रहा है और सात आ रहा है। भाई क्या ऑप्शन में कहीं है सात नौ दो जीरो, तो भाई यहाँ पर हम देख पा रहे हैं इसका चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है जो कि सात नौ दो जीरो है, यानी कि इसका पूरे का जो क्षेत्रफल आ चुका है वो कितना है सात नौ दो जीरो है। ओके, तो भाई इन क्वेश्चनों में आपको पूरा स्टेटमेंट नहीं लिखना कि भाई ये लिखें भाई शंकु की त्रिज्या ये है, भाई बेलन की त्रिज्या ये है, बेलन की ऊंचाई ये है, इतना लिख के आपको नहीं दिखाना क्योंकि ये एक मार्क्स का क्वेश्चन है, आपको करना है इसे फटाफट। और फटाफट करने के लिए आप सीधे यहाँ पर देखोगे कि भाई इस शंकु की त्रिज्या सीधे यहाँ लिख सकते हो, भाई ये कितनी त्रिज्या कितनी है तो एक सौ पाँच बटे में दो है, ये यहाँ पर आपको पता है, ठीक है। स्लेंट हाइट मतलब तिर्यक ऊंचाई एक सौ पाँच सॉरी चालीस है, ये आपको सीधे पता है। इसकी ऊंचाई जो है वो सीधे पता है कि चार है, तो इसको देखकर सीधे वैल्यू पुट करनी है, अलग से लिखने की जरूरत नहीं है, टाइम वेस्ट नहीं करना। जैसे सीधे हमने वैल्यूज पुट की और आंसर आ गया। ओके, तो भैया आंसर आ चुका है, इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो हमने चेक किया तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो किस टाइप का और कैसे, उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करेंगे। चलो हाँ जी, तो यहाँ पर भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सातवां क्वेश्चन, यदि 6 सेंटीमीटर व्यास वाले प्रत्येक गोले को पिघलाकर भाई पैंतालीस सेंटीमीटर ऊंचा तथा 4 सेंटीमीटर व्यास का एक ठोस धातु का बेलन बनाया जाता है तो गोलों की संख्या ज्ञात कीजिए। मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, 6 सेंटीमीटर वाले व्यास वाले बहुत सारे गोले हैं, ठीक है, उनको पिघलाया गया है और पिघलाने के बाद 45 सेंटीमीटर ऊंचा तथा 4 सेंटीमीटर व्यास का एक ठोस धातु का बेलन बनाया गया है। तो भाई मैं यहाँ पर बताऊं कि भाई सबसे पहले हमने गोला बनाया, भाई एक छोटा गोला था जिसकी त्रिज्या हमें दे रखी है कितना भाई 6 सेंटीमीटर व्यास है, मतलब 3 आ जाएगा भाई, इसकी त्रिज्या 3 है। इसको बेलन बनाया गया है जो कि ऊंचा सा बेलन है, ठीक है, इसमें बनाया गया है। और इसकी बात कही गई तो इसकी त्रिज्या, भाई इसकी त्रिज्या कितनी है, तो भाई चार व्यास है, तो भाई इसकी त्रिज्या होगी दो, भाई इसकी त्रिज्या दो है, ओके, और इसकी ऊंचाई पैंतालीस है, भाई ये है। अब हमें पता है ऐसे बहुत सारे मिलके ये बन रहे हैं, भाई ऐसे गोले बहुत सारे मिलके ये बन रहे हैं, तो कितनी संख्या है भाई, जो भी जितना भी होगा, जितना इसका आयतन बहुत सारे होगा उतना इसका आयतन होगा, यही होगा। तो भाई मैंने लिखा इसका आयतन भाई पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है भाई, ये लिख दिया। इसका आयतन क्या होगा, तो भाई four by three pi r cube होगा। भाई इसको मैंने कैपिटल आर माना जो कि तीन है, इसको माना स्मॉल आर जो कि दो है और स्मॉल एच जो कि पैंतालीस है, भाई ये कर दिया। इसको वैल्यूज को यहाँ पुट करेंगे। ओके, अब हमें पता है इस बेलन को बनाने के लिए ऐसे बहुत सारे यूज किए गए थे, यानी ये गोला बहुत सारे यूज किए गए, यानी इसको मैंने एन मान लिया। ओके, एन के साथ गुना में चल रहा है। अब जो कट रहा है उसे काटते हैं, क्या कट रहा है, तो भाई यहाँ देखा पाई से पाई कट गया, ठीक है। अब आर का मान, इस आर का मान कितना है, तो ये है दो, गुने में दो आ जाएगा। एच की बात की जाए तो भाई पैंतालीस है, ठीक है। इधर ये तीन जो है, ये तीन ऊपर जाएगा तो भाई तीन ऊपर आ गया, और चार ऊपर है नीचे भाग में आ जाएगा, ठीक है, बराबर में आर का क्यूब है, ये आ गया, डन। अब देखते हैं कुछ कट रहा है क्या, तो भाई देखा तो दो दूनी चार से चार कट गया। अब पैंतालीस को तीन से गुना करेंगे तो भाई कितना हो जाएगा, पैंतालीस तिया कितना हो जाएगा भाई, चार तिया बारह और पाँच तिया पंद्रह, एक सौ पैंतीस आ रहा है, बराबर में आर का क्यूब आ गया। ओके भाई 135 आ गया, बराबर में आर का क्यूब आ गया। अब देखते हैं ये किसका क्यूब आ रहा है, तो क्यूब की बात करें तो इसके गुणनखंड करेंगे तभी निकल पाएगा। तो भाई 45 मतलब 135 जो है, इसको मैंने पाँच से भाग किया तो भाई कितना आ रहा है, पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस, फिर तीन से भाग किया तो भाई तीन तिया नौ, नौ आ जाएगा, और भाई तीन से किया तो तीन आ जाएगा, और भाई एक आ गया। यानी कि यहाँ पर हम देख पा रहे हैं तीन का क्यूब है और एक पाँच से गुना हो रहा है। और हम यहाँ पर देख पा रहे हैं भाई आर का मान, आर का मान कितना, अच्छा आर का मान तो दे ही रखा था, हम इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं भाई, इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं भाई। यहाँ पर हमने देखा आर का मान तो हमें दे ही रखा था, तो भाई वैल्यूज पुट करते हैं ना, तो आर का मान कितना है, तो आर का मान हमारे पास था अ, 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 कैपिटल आर का मान तीन है। तो भाई यहाँ पर हमने देखा कि भाई हमने लिख लिया एन गुने में, और ये आर का मान तीन है, यानी तीन को मैं लिख सकता हूँ यहाँ तीन गुने में तीन गुने में तीन, भाई ये लिख दिया। ओके, अब देखते हैं भाई, काटते हैं, काट रहे हैं तो क्या आ रहा है, तीन से तीन कट गया, और इस तीन से काटा तो तीन एकम तीन, तीन पच्चे पंद्रह आ रहा है, फिर तीन से काटा तो ये आ जाएगा भाई कितना, तीन पच्चे पंद्रह, यानी अब यहाँ पर एन का मान पाँच आ चुका है, यानी कि भाई ऐसे ऐसे पाँच गोले मिलेंगे तब जाकर ये एक बेलन के आकार आकृति बनेगी। तो यहाँ पर हमने देखा भाई पाँच ऑप्शन, मतलब कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट होता है, पाँच यानी थर्ड ऑप्शन करेक्ट होता है। इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, तो आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो किस टाइप का है और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करने वाले हैं।
हाँ जी, तो यहाँ पर है भाई आठवां क्वेश्चन, और ये क्या कहता है, तो भाई ये कह रहा है भाई एक छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले को आंशिक रूप से भरे पानी के बेलन बेलनाकार बर्तन में डाला जाता है। यानी कि इसने ये कहा कि भाई एक बेलन है, ठीक है भाई, इसके अंदर भाई इस बेलन के अंदर हमने डाल दिया क्या, इसके अंदर पानी है एक तो भाई यहाँ पर इतना पानी भरा हुआ है, पूरा नहीं भरा हुआ, इतना पानी भरा हुआ है, ठीक है। अब इतना पानी भरा है और इसके अंदर डाल दिया गया है क्या, तो भाई एक गोले को डाल दिया गया। तो गोले को डालेंगे तो गोला कुछ इस टाइप का है, इस गोले को डाल दिया हमने। हम्म अरे हम्म इस गोले को यहाँ पर डाल दिया हमने। ओके, इस पानी के अंदर एक गोला डाल दिया। देखो एक बार दोबारा पढ़ते हैं। एक छह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले को आंशिक रूप से भरे, आंशिक मतलब नहीं पता कितना भरा हुआ है, ठीक है, उतने उस भरे पानी में बेलनाकार बर्तन जो कि है, बेलनाकार बर्तन उसमें डाल दिया गया है। और इसमें भाई मैं इसकी त्रिज्या को लिख देता हूँ, इसकी त्रिज्या कितनी आ रही है, तो भाई छः सेंटीमीटर त्रिज्या है, ठीक है भाई, ये आ गया। अब इसने ये कहा है, इसमें डाल तो गया और इसने कहा है कि बर्तन की त्रिज्या आठ सेंटीमीटर है, यानी कि ये जो बेलन है आपका, इसकी त्रिज्या जो है वो आठ सेंटीमीटर है, ठीक है भाई, इसकी त्रिज्या आठ सेंटीमीटर है। यदि गोले गोला इसमें संपूर्णतः डूब जाता है, यानी गोला जो आपने इसमें डाला है ये पूरी तरह अंदर डूब चुका है। ओके, अब डूबने पर पूछ रहा है तो ऊपर उठा गया पानी। देखो क्या होगा, अगर इसके अंदर पानी भरा हुआ है और आप इसके अंदर गोला डालोगे और वो डूब जाता है तो पानी का लेवल थोड़ा सा ऊंचा हो जाएगा। कितना ऊंचा होगा? उतना ही ऊंचा होगा जितना कि इसका आयतन होगा। ठीक है भाई, जितना ये बड़ा होगा उतने तो ऊंचा होगा। इसका मतलब क्या है, इससे क्या तात्पर्य है? तात्पर्य यह है कि जैसे ही आप इसने आपने इसके अंदर पानी डाला, इसमें जितना भी लेवल बढ़ा है, ठीक है, उसका जो आयतन होगा वो इसके बराबर होगा। यही चीज़ें। अब देखो ये कैसे निकलेगा। तो भाई यहाँ पर सबसे पहले मैं देख लूँ भाई, इसमें गोले की त्रिज्या जो है वो छः है, ठीक है, और जो बेलन की त्रिज्या त्रिज्या है उसको कैपिटल आर मान लिया, उसको आठ मान लिया, ठीक है भाई, ये आ गया है। और इसकी जो ऊंचाई है उसको एच मान लिया, और ये हमें ज्ञात करना है कितना ऊंचाई होगा। अब देखो क्या चीज़ है भाई, जितना आपने इसमें डाला उतना ही तो लेवल बढ़ा है, यानी दोनों का आयतन बराबर होगा। यानी मैं लिखूं four by three pi r cube बराबर में होगा भाई पाई आर स्क्वायर एच, भाई यही होगा, पाई आर स्क्वायर एच होगा। ये फोर कहाँ से आ गया, ये पाई आर स्क्वायर एच होगा, ठीक है। अब भाई इसको मैं काटता हूँ, कट रहा है कुछ तो भाई बिल्कुल कटेगा भाई, पाई से पाई काट दिया हमने। अब आ, मान रखते हैं फोर बट बाई थ्री, आर का मान छः है तो छः गुने में छः गुने में छः आएगा, और इस आर का वर्ग यानी आठ का वर्ग यानी नीचे इसके बटे में आएगा आठ गुने में आठ आ गया, डन। और ये आ रहा है एच। अब कुछ काटते हैं भाई, चार से कटा दो पर कट गया, ठीक है। अब दो से काटा तो ये चार आ रहा है, चार से ये चार कट गया। अब ये काटा हमने दो पे तो चार आएगा और ये आएगा तीन, भाई दो से दोनों को काट दिया। फिर ये दो पे काटा तो भाई ये कितना आएगा, तीन आएगा, ये तीन तीन नौ बटे में दो आ रहा है, ये एच है, और इसको भाग किया तो भाई चार पॉइंट पाँच ये इतना आ चुका है सेंटीमीटर।
यानी कि इसमें पानी का लेवल जो बढ़ेगा वो कितना बढ़ेगा, वो 4.5 सेंटीमीटर बढ़ेगा, जो कि इसका फर्स्ट ऑप्शन है और यही यहाँ पर करेक्ट होता है। ओके, एक बार मैं दोबारा एक्सप्लेन कर दूं। जैसे ही इसके अंदर गोला जाएगा, अगर उसका पानी पहले इतना था तो भाई जैसे ही गोला अंदर जाएगा पानी अपने आप थोड़ा सा बढ़ जाएगा, ठीक है। यानी इसका मान ये जो बढ़ा है इसी को कहा जा रहा है यहाँ पर एच। अब ये जो बढ़ा है, ये जो आकृति में इतना बढ़ा है, ठीक है, ये जो बढ़े हुए की बात की जाए वो कितना पानी होगा, वो बढ़े हुए के अंदर कितना पानी होगा, तो उतना ही होगा जितना गोले में होगा, ठीक है। तो हमने इसका आयतन लिखा है इसके बराबर, गोले के बराबर, गोले के बराबर इसको लिखा, और तब वहां से हमें इसका एच का मान निकल गया। डन। तो इस तरह से हमने इसको ज्ञात किया है। अब इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो हमने इसको चेक किया तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। और आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो किस टाइप का है और कैसे, उसको भी बड़े आराम से हम सॉल्व करने वाले हैं। चलो ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो भाई प्रश्न नंबर 9 आता है और ये क्या कह रहा है, तो भाई ये हमारा कह रहा है कि भाई दो बेलनों की त्रिज्याएं जो है वो तीन अनुपात पाँच में है, मतलब दो अलग अलग बेलन हैं, उनकी त्रिज्याएं जो है वो तीन अनुपात पाँच में है। यदि उनकी ऊंचाई का अनुपात दो अनुपात तीन है तो उनके वक्र पृष्ठ क्षेत्रफलों का अनुपात कितना होगा। यानी कि मैं बात करूं तो यहां पर, यहां पर हमारे पास दो बेलन हैं, एक ये छोटा बेलन मैंने बनाया, ठीक है भाई, और एक बना दिया भाई बड़ा बेलन, भाई एक बड़ा बेलन बेलन हमने बना दिया। अब जैसा कि क्वेश्चन में कह रखा है कि इसके त्रिज्या का जो अनुपात है वो कितना है भाई, त्रिज्या का अनुपात तीन अनुपात पांच है। जब भी अनुपात में कहे तो उसको एक्स मान लो, ठीक है। यानी कि इसके त्रिज्या की बात करें तो ये तीन एक्स है, तो ये वाला होगा पांच एक्स होगा। डन, इतनी बात हो गई है। सेकंड ये कहना चाह रहा है कि भाई इनकी जो ऊंचाई का अनुपात है वो दो अनुपात तीन है। अब देखो एक्स तो हमने मान लिया, वाई मानना पड़ेगा, तो भाई इसकी ऊंचाई को वाई मानेंगे तो ये अगर दो वाई है तो भाई इसकी ऊंचाई तीन वाई होगी। भाई ये चीज हो गया हमारे पास, डन। अब क्वेश्चन में कहा गया उनके वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करना है। तो देखो भाई क्या है, इसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल मैंने ए वन माना, इसका मैंने मान लिया ए टू। अब इसके अनुपात को देखेंगे भाई क्या आ रहा है हमारे पास, ए वन बटे में ए टू की बात करते हैं तो ये कितना आएगा, तो भाई यहाँ हम देख पा रहे हैं भाई पहले वाले का आता है भाई होता है टू पाई आर एच होता है फॉर्मूला, ठीक है, और इसका आ जाएगा टू पाई और आर एच होता है। भाई यही चीज़ है भाई, फॉर्मूला तो यही होता है भाई, किसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का यही फॉर्मूला है। अगर मैं कहूं इसके अंदर आर जो है वो आपका तीन एक्स है और एच जो है वो कितना है दो वाई है। इसके अंदर कैपिटल आर माना मैंने पांच एक्स और इसमें भाई कैपिटल एच ये है तीन वाई। इसको यहाँ पर वैल्यूज को रखेंगे और आराम से आंसर आएगा। करें क्या, बिल्कुल करते हैं। यहाँ तो पहले तो टू पाई से टू पाई काट दिया, जो बचा उसमें देखते हैं तो भाई छोटा आर है तीन एक्स, भाई छोटा एच है दो वाई, नीचे की बात कीजिए तो भाई बड़ा आर है पाँच एक्स और बड़ा एच है तीन वाई। अब यहाँ से देखा एक्स से एक्स कट गया, वाई से वाई कट गया, तीन से तीन कट गया और आ गया आंसर आ गया दो बटे में पाँच। यानी कि इसमें हम देख पा रहे हैं छोटे और बड़े वाले का अनुपात जो है वो कितना आ रहा है, दो अनुपात पाँच है, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट होता है जो कि दो अनुपात पाँच में आ गया। तो वही इस टाइप के क्वेश्चंस भी आपके बनेंगे जो कि अनुपात को रिलेट करके क्वेश्चन बना क्वेश्चन आ सकते हैं। तो भाई इसकी भी प्रैक्टिस आपको करनी है। ओके, तो भाई ये आंसर यहाँ पर बिल्कुल आ चुका है। अब इसका आंसर चेक करते हैं क्या ये सही है। तो भाई यहाँ हमने चेक किया तो भाई बिल्कुल ठीक, नो प्रॉब्लम। ओके, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो किस टाइप का है और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करने वाले हैं। ओके, चलो हाँ जी, तो यहाँ हम बात करते हैं प्रश्न नंबर 10 पे। तो 10वें क्वेश्चन में हम यहाँ देख रहे हैं कि 16 सेंटीमीटर व्यास तथा 20 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले बेलनाकार के वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल तथा संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात निकालना है। देखो क्या क्या हो रहा है भाई, इसके वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल और संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात चाहिए। तो भाई यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि त्रिज्या जो है वो है आठ सेंटीमीटर। भाई 16 सेंटीमीटर व्यास है तो त्रिज्या आठ होगा, और ऊंचाई की बात की जाए तो भाई 20 सेंटीमीटर है। भैया आ गया। इसने कहा है बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल यानी सी एस ए की बात करें, ये होता है भाई टू पाई आर एच होता है, ठीक है। और बटे में चाहिए संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल यानी कुल पृष्ठ क्षेत्रफल यानी टोटल surface एरिया, और ये होता है हमारे पास टू पाई आर और ब्रैकेट में आर प्लस एच. भाई यही होता है, कुछ कट रहा है तो भाई बिल्कुल कट रहा है, टू पाई आर से टू पाई आर कट गया। अब यहाँ देखा एच जो होता है बीस और ये आर प्लस एच मतलब आठ और बीस को जोड़ेंगे तो अट्ठाईस आएगा, और इसको काटो तो पाँच सॉरी चार पंचे बीस और चार सत्ते अट्ठाईस, और हम देख पा रहे हैं पाँच अनुपात सात है, यानी कि इसका चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है। भाई हम देख पा रहे हैं इसका चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आ गया है। अब इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, तो ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। ऐसे इस टाइप के क्वेश्चंस भी आपके बनते हैं। ओके, चलो भाई तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन देखते हैं भाई वो किस टाइप का और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व करने वाले हैं। चलो हाँ जी, तो यहाँ की बात करें भाई प्रश्न नंबर 11 और 11वें क्वेश्चन में हम देख पा रहे हैं कि 15 सेंटीमीटर ऊंचाई तथा 16 सेंटीमीटर आधार के व्यास वाले एक लंबवृत्तीय शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है, यानी लंबवृत्तीय शंकु है उसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। तो भाई यहाँ मैं शंकु की बात करूं, भाई ये शंकु हो गया हमारे पास, ठीक है, इसके अंदर इतनी ऊंचाई है 15 सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई दे रखी है और इतने आधार का व्यास है, यानी ऊंचाई मैंने 15 कर दिया, ठीक है, और आधार का व्यास मतलब 16 सेंटीमीटर यानी कि 8 सेंटीमीटर इसकी त्रिज्या हो जाएगी। भैया आ गया, यानी हम यहाँ पर कह सकते हैं इसकी त्रिज्या जो आ गई है 8 सेंटीमीटर और ऊंचाई जो है वो 15 सेंटीमीटर है। डन, चलो ठीक है। अब कहा है लंबवृत्तीय शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करना है, यानी कि भाई curved surface area C S A वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, और ये होता है पाई आर एल। अरे वाह, एल तो है ही नहीं हमारे पास, एल नहीं है तो कैसे निकलेगा? तो हमें एक चीज तो पता है, एल का फॉर्मूला होता है R square plus H square.
भाई यही होता है फॉर्मूला। इसमें आर और एच के मान को रखेंगे और आराम से एल निकालेंगे। भाई कितना है, आर हमारे पास है आठ तो आठ का वर्ग, एच हमारे पास कितना है पंद्रह है, एच हमारे पास पंद्रह है तो पंद्रह का वर्ग होगा। भाई आठ के वर्ग की बात की जाए तो ये चौंसठ आ जाएगा, पंद्रह का वर्ग देखा जाए तो ये दो सौ पच्चीस आ जाएगा। ठीक है, इनको जैसे ही मैं जोड़ता हूं तो कितना आ रहा है, तो ये आ जाएगा भाई टू एट नाइन आएगा। भाई इसको जोड़ोगे तो टू एट नाइन आएगा, और टू एट नाइन किसका, किसका वर्गमूल, इसका रूट क्या होता है, इसका वर्गमूल क्या होता है, तो भाई इसका होता है सत्रह। यानी हम यहाँ से देख पा रहे हैं एल का मान सत्रह आ गया। अब उसको यहाँ पर वैल्यूज पुट करेंगे। देखो एक चीज, पाई में आंसर है, यानी कि हम एल का मान, सॉरी पाई का मान नहीं रखेंगे, पाई को पाई रहने दो। भाई ये पाई रह गया, आर का मान कितना है तो भाई आठ और एल का मान कितना है सत्रह, इसको गुना किया तो आठ सत्तर छप्पन का छः हासिल पाँच, आठ का आठ और पाँच तेरह, ये हो गया, या सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस भी होता है। ये हमारे पास एक सौ छत्तीस पाई आ गया। क्या ऑप्शन में है ऐसा? तो भाई बिल्कुल यहाँ पर चौथा ऑप्शन करेक्ट होता है जो कि एक सौ छत्तीस पाई है। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है और इसको हम चेक भी करते हैं तो भी वही आंसर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इस तरह के क्वेश्चन भी बनते हैं और इसकी भी प्रैक्टिस करनी है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन देखते हैं भाई वो किस टाइप का है और कैसे उसे भी बड़े आराम से हम सॉल्व कर रहे हैं। हाँ जी, तो यहाँ की बात करें प्रश्न नंबर बारह और बारहवें क्वेश्चन में हम देख पा रहे हैं कि तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर वाले भुजाओं, भुजाओं वाले समकोण त्रिभुज के को तीन सेंटीमीटर भुजा के परिगत घुमाया जाता है। ठीक है, इस प्रकार प्राप्त शंकु का आयतन हमें ज्ञात करना है। देखो कहना क्या चाहता है भाई, एक समकोण त्रिभुज है हमारे पास जिसमें भाई ये चार का है, ये तीन का है और ये पांच का है। ठीक है, ये हमने कर दिया। अब इसने कहा है तीन के परिगत, तीन भुजा के परिगत इसको घुमाया गया है। घुमाने का मतलब क्या है, इसको अगर मैं घुमाता हूं, जैसे कि ये मान लो एक कटिंग सा पेपर है, इसको घुमाएंगे तो भाई ये इस साइड आ जाएगा ऐसे, ये भाई इस साइड कुछ ऐसा आ जाएगा, डन। और इसी को तेज तेज घुमाएंगे तो ये कुछ इस तरह का बिहेव करने लग जाएगा और ऐसा घूमने लग जाएगा। भाई तेज तेज इसको घुमाओगे, तीन के परिगत घुमा रहे हैं तो भाई कुछ ऐसा दिखने लग जाएगा और ये एक शंकु की तरह दिखने लग जाएगा। तो वही ये कह रखा है कि घुमाया जाता है इस पर, इस प्रकार प्राप्त शंकु जो हमें मिल रहा है उसका आयतन हमें ज्ञात करना है। और <clears throat> जैसा कि हम देख पा रहे हैं ये जो है इसकी त्रिज्या है, यानी यहाँ से त्रिज्या आई है चार सेंटीमीटर, ठीक है, और ऊंचाई जो आई है वो तीन सेंटीमीटर है। डन। अब इसका आयतन हम निकालेंगे और आयतन का फॉर्मूला क्या होता है भाई, आयतन की बात करें तो भाई एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है, भाई ये होता है एक बटे तीन लिखा, पाई तो पाई, क्योंकि पाई में ही आंसर है तो पाई को रहने देते हैं। और उसके बाद आर का मान कितना है तो भाई चार, तो भाई चार गुने चार आएगा, और एच कितना है तीन, तो तीन लिखा और तीन से तीन कट गया, चार चौक सोलह पाई। भाई हम यहाँ पर देख पा रहे हैं सोलह पाई आ चुका है और ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट होता है जो कि सोलह पाई है। डन। तो भाई आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये भी क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो किस टाइप का है, उसे भी करेंगे बड़े आराम से। ओके चलो पहले एक बार इसे चेक कर लेते हैं क्या ये सही है। तो भाई यहाँ देखा बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। और आते हैं नेक्स्ट पे। चलो हाँ जी, तो यहाँ बात करते हैं प्रश्न नंबर तेरह की, और तेरहवां क्वेश्चन क्या कहता है, तो भाई ये कह रहा है एक बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल इतना दे रखा है। भाई कोई बेलन है उसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल इतना है, यानी कि मैं कहूँ सी एस ए, भाई यहाँ पर लिखा मैंने भाई सी एस ए वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जो कि होता है टू पाई आर एच होता है, ये हमें दे रखा है दो सौ चौंसठ मीटर स्क्वायर। डन। उसके बाद दे रखा है तथा इसका आयतन जो है वो इतना है, भाई आयतन इतना है यानी कि हमने लिखा वॉल्यूम यानी आयतन ये होता है पाई आर स्क्वायर एच, और ये हमें दे रखा है कितना, तो ये दे रखा है 924 मीटर क्यूब दे रखा है। भाई चलो ठीक है, अब इसने कहा है इस इन दोनों के रहते हुए, मतलब इन दोनों की हेल्प से हमें क्या निकालना है, इसके व्यास तथा ऊंचाई, मतलब जो आपके पास एक बेलन है इस बेलन का आपको व्यास ज्ञात करना है। व्यास मतलब भाई ये पूरा व्यास ज्ञात करना है, ठीक है, और साथ में इसकी ऊंचाई मतलब एच ज्ञात करना है, ठीक है। अब भाई व्यास का मतलब पहले त्रिज्या ज्ञात कर लेते हैं, उसको डबल कर देंगे भाई आ जाएगा व्यास। डन। तो भाई यहाँ पर हमने देखा इसकी जो त्रिज्या है, यहाँ से त्रिज्या ये आर है, ठीक है, और व्यास क्या है, ये पूरा डी लिख दिया मैंने, डी पूरा ये व्यास है। ओके, हमें ज्ञात डी करना है, लेकिन फिलहाल पहले त्रिज्या ज्ञात करेंगे तभी व्यास आएगा, क्योंकि यहाँ पर आर ही दिया हुआ है, आर पहले निकाल लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ से मैं एच का मान निकालता हूँ, तो एच का मान कितना आ रहा है, तो दो सौ चौंसठ बटे में दो पाई आर बच रहा है, ठीक है भाई, ये हो गया। अब इसको अगर मैं काटता हूं तो कितने पे कट रहा है, दो से काटे इसको तो भाई ये आ रहा है भाई एक सौ बत्तीस, ठीक है, ये आ गया भाई एक सौ बत्तीस बटे में पाई आर आ गया। भाई एच का मान कितना आ गया, एक सौ बत्तीस बटे में पाई आर और इतने मीटर ये आ गया भाई एच का मान। डन। इस एच के मान को उठाकर यहां रखेंगे अपने आप आ आएगा। भाई इस एच को उठाकर यहां रखा तो क्या दिख रहा है भाई, पाई तो ठीक है, आर स्क्वायर भी ठीक है, और एच का मान मैंने देखा एक सौ बत्तीस बटे में पाई आर. डन. इसके बराबर है 924। अब यहां से हमने देखा एक आर से एक आर कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, और आर का मान कितना आ रहा है तो भाई 924 और ये 132 नीचे आके भाग में चला जाएगा, ठीक है भाई, ये चीज आ गया। अब ये कुछ कट रहा है, किसी पर कट रहा है ये, तो भाई मैं देखता हूं यहाँ पर छः के पहाड़े में, छः नहीं सात, सात के पहाड़े में, सात के पहाड़े में कितना आएगा भाई, सात दूनी चौदह का चार हासिल एक, सात या इक्कीस और एक बाईस का दो हासिल दो और सात कम सात दो नौ, बिल्कुल ये सात पर कट रहा है भाई, ये सात पर डायरेक्ट ही कट रहा है। तो हमने यहाँ से इसको काटा सात पर, और इस अनुसार भाई हमारे पास कितना आ रहा है, आर का मान आ गया सात सेंट, सात सेंटीमीटर है, मीटर है भाई, मीटर में चल रहा है तो मीटर आएगा। ओके, तो यानी इसकी त्रिज्या जो आ गई वो सात मीटर आ गई है। डन, त्रिज्या सात मीटर आ गई है। तो भाई हाँ, इसने कहा है इसका व्यास और ऊंचाई की बात करें, त्रिज्या सात है मतलब इसका व्यास कितना होगा, तो भाई इसका व्यास जो हो जाएगा वो हो जाएगा चौदह। चलो ठीक है, त्रिज्या सात है तो व्यास चौदह हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्या है भाई, ऊंचाई की बात करते हैं, तो ऊंचाई कितनी आएगी, तो ऊंचाई कैसे आएगी, तो भाई इस आर को उठाकर हम कहीं रखते हैं, कहाँ रखते हैं भाई, इसके अंदर रख देते हैं भाई, इस आर को उठा के इसके अंदर रख देते हैं, एच का मान आ जाएगा। एच का मान मैंने लिखा एक सौ बत्तीस बटे में पाई है, पाई रख दिया हमने, और साथ में आर है, आर कितना है, सात है। भाई ये चीज़ कर दिया, और पाई का मान भी डाल ही देते हैं यहाँ पे, क्योंकि हमारा आंसर एग्जैक्ट है, पाई में नहीं है। तो भाई इसको लिखा बाईस बटे सात, मतलब सात ऊपर चला जाएगा, इस सात से इस सात को काट दिया, डन। अब देखते हैं भाई कितने पे ये कट रहा है, तो बाईस के पहाड़े में ये आएगा, बाईस पंचे एक सौ दस होता है, बाईस छिक्का एक सौ बत्तीस होता है, बिल्कुल। तो एच का मान कितना आ गया, छः आ गया। भाई एच का मान छः आ चुका है, यानी कि अब हमें क्या चाहिए था, व्यास तथा ऊंचाई का अनुपात। तो व्यास कितना है हमारे पास, तो व्यास है चौदह, और भाई ऊंचाई कितनी है, तो भाई छः है, ठीक है। इसको काटा हमने तो ये सात आ रहा है और ये तीन आ रहा है, तो सात अनुपात तीन, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल करेक्ट आता है। भाई इसके व्यास और इसके ऊंचाई का अनुपात कितना है, सात अनुपात तीन। डन, ये क्वेश्चन समाप्त होता है यहाँ पर। तो भाई आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी आपको आना चाहिए। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, पहले इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई बिल्कुल ठीक, नो प्रॉब्लम। और आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं अगला किस टाइप का क्वेश्चन है। हाँ जी, तो ये है हमारा नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह और चौदहवें क्वेश्चन को हम यहाँ देखते हैं। तो ये कह रहा है आठ सेंटीमीटर त्रिज्या तथा दो सेंटीमीटर ऊंचाई वाले बेलन को पिघलाकर छह सेंटीमीटर ऊंचाई वाला एक शंकु बनाया गया है, तो उस शंकु की त्रिज्या हमें ज्ञात करनी है। देखो क्या चीज कह रहा है कि भाई ये जो आपके पास बेलन है उसको पिघलाकर शंकु बनाया गया है। तो पिघलाकर शंकु बनाने का मतलब क्या है, तो भाई बेलन को मैंने जैसे ये माना, ठीक है भाई, ये हमारे पास बेलन है और बेलन की त्रिज्या हमें दे रखी है कितना, तो भाई आठ है, भाई आठ इसकी त्रिज्या है और इसकी ऊंचाई कितनी है, दो है, थोड़ा बड़ा बना दिया कोई बात नहीं, ठीक है, ये दो आ गया। उसके बाद इसको पिघलाकर शंकु बनाया गया है, तो शंकु यहाँ पर ये बनाया गया है और शंकु में क्या कहा गया, तो शंकु पिघलाया तो छह सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई है, भाई इसकी ऊंचाई की बात की जाए तो ये छह है, ठीक है, और इसकी त्रिज्या हमें ज्ञात करनी है, भाई त्रिज्या ज्ञात करनी है, ऊंचाई छः है, डन, चलो ठीक है। अब भाई हमें पता है इसी को पिघला के तो वो बनाया है, तो दोनों का आयतन सेम होगा, डन। तो भाई दोनों का आयतन सेम होगा, अगर मैं इसमें मानता हूँ भाई इसका आर जो है वो आठ है, ठीक है, और एच जो है, एच की बात मैं करता हूँ तो ये कितना है, तो भाई ये दो दे रखा है। इधर की बात करें आर हमें ज्ञात करना है और भाई एच जो है वो छः दे रखा है। ओके, अब दोनों के आयतन को बराबर करेंगे क्योंकि इसी को पिघलाकर वो बनाया गया है, तो यानी मैंने लिखा भाई बेलन का आयतन जो कि होता है पाई आर स्क्वायर एच, इसको हाँ पाई आर स्क्वायर एच, भाई बेलन के आर तो कैपिटल है और हाइट भी कैपिटल है, ठीक है, तो इसको हमने ऐसे लिख दिया। उधर की बात करें तो ये होता है भाई एक बटे में तीन पाई आर स्क्वायर एच, इसके छोटे आर छोटे एच हैं, डन, चलो ठीक है। भाई इसमें देखा पाई से पाई कट गया और कैपिटल आर का मान कितना है आठ, तो आठ गुने में आठ आ गया। एच का मान कितना है दो, तो दो लिख दिया, इधर है एक बटे में तीन, और इसके आर की बात की जाए तो ये नहीं पता, लेकिन एच हमें पता है छः है, भाई इस तीन दूनी छः काट दिया हमने और इस दो से ये दो कट गया। अब देखो आर वर्ग बराबर क्या आ रहा है, तो भाई आठ का वर्ग आ रहा है।
यही आ रहा है। इस अनुसार आर का मान आठ आ गया, यानी हम कह सकते हैं इसकी त्रिज्या जो है वो आठ आ चुकी है, वो भी सेंटीमीटर चल रहा है तो सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ पर देखा भाई चौथा ऑप्शन जो आठ सेंटीमीटर है ये इसका बिल्कुल करेक्ट आता है। अब इसको इसको आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो भाई, ये क्वेश्चन बिल्कुल आराम से सॉल्व हो चुका है। अब हम इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो भाई हमने इसको देखा तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, तो ये क्वेश्चन भी यहाँ पर समाप्त होता है और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले को देखते हैं भाई वो किस टाइप का है, उसको भी करेंगे बड़े आराम से। ओके, चलो भाई ठीक है, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया। अब आते हैं नेक्स्ट पे। हाँ जी, तो ये है हमारा पंद्रहवां क्वेश्चन और ये कहता है दो गोलों के आयतनों का अनुपात ये दे रखा है, दो अलग अलग गोले हैं और गोले की बात कही जाए तो एक बड़ा गोला है और एक थोड़ा छोटा गोला है, ठीक है। इसकी एक त्रिज्या है और ये वाली त्रिज्या इसकी बड़ी त्रिज्या है, ठीक है। इसने कहा इन दोनों के आयतनों का अनुपात, यानी कि मैं कहूं इसका आयतन V1 है, इसका आयतन V2 है, तो फिर इसने कहा है V1 by we जो दे रखा है वो चौंसठ बटे सत्ताईस दे रखा है, डन, ये अनुपात दे रखा है। अब इसने कहा है उनके पृष्ठ क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात करना है, यानी कि भाई हमें ज्ञात करना है A one by A two, और ए वन क्या होता है तो वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर, और भाई ए टू ये क्या होगा तो भाई फोर पाई आर स्क्वायर होगा, भाई ये होगा, डन। अब पहले इसको सॉल्व करते हैं, इसकी हेल्प से इसको निकालेंगे। ओके, तो यहां से हमने देखा भाई V one by V two ये क्या होता है तो ये होता है four by three pi r cube होता है, <coughs> और ये होता है फोर बाई थ्री पाई और छोटा आर क्यूब होगा, और बराबर में आ रहा है चौंसठ बटे सत्ताईस आ रहा है, डन, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलो भाई, भाई फोर बाई थ्री से ये फोर बाई थ्री कट गया, पाई से पाई कट गया, और r by three, sorry r by three नहीं है, बड़े आर बाई छोटा आर, इस दोनों पर क्यूब लिखा है तो होल क्यूब कर सकते हैं। ये इसमें देखा जाए ये किसका क्यूब है तो भाई चार चौक सोलह चौके चौंसठ, भाई चार का क्यूब है। अब इसकी बात करें तो ये तीन का क्यूब है, यानी मैंने लिखा भाई चार का क्यूब है, ये तीन का क्यूब है, डन, यानी कि इसको भी होल करके लिखा जा सकता है। भाई ये दोनों चार और तीन का क्यूब थे, डन, दोनों के क्यूब को अगर काटा जाए तो भाई कट जाएगा। तो अब हमारे पास आ रहा है आर बटे में आर जो है ये है चार बटे में तीन है, ठीक है, ये चीज हमारे पास आ गया। अब इसकी हेल्प से कैसे निकालेंगे तो यहाँ फोर पाई से फोर पाई कट गया और हमें चाहिए आर स्क्वायर बटे आर चाहिए, हमारा निकला है आर बटे आर। दोनों तरफ अगर वर्ग करते हो इसमें भाई, दोनों तरफ अगर वर्ग करोगे तो क्या हो जाएगा, तो आर का स्क्वायर बटे में आर का स्क्वायर बराबर इधर वर्ग होगा तो सोलह बटे में नौ आएगा, डन। तो भाई ये आ चुका है आर स्क्वायर बाय आर सोलह बटे नौ, यानी इसका आंसर आ रहा है सोलह बटे नौ, यानी कि सोलह अनुपात नौ कौन सा वाला भाई, ये फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आता है जो कि सोलह अनुपात नौ है। ओके, तो भाई ये क्वेश्चन बिल्कुल यहाँ कंप्लीट होता, देख लिया आपने। भाई पहले हमने इसके आयतनों का अनुपात निकाला, उससे आर बटे आर निकाला और फिर इनके क्षेत्रफलों के अनुपात को इक्वेट किया, उसकी वैल्यूज यहाँ रखी और बड़े आराम से हम अनुपात ज्ञात कर चुके हैं। अब इसको चेक करते हैं क्या ये सही है, तो हमने चेक किया तो भाई बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम। ओके, तो भाई इसी के साथ ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है और इसी क्वेश्चन के साथ भाई आप तो पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ओके, उसके बाद मैं बताना चाहता हूँ इसी क्वेश्चन के साथ आज का सेशन भी यहाँ पर समाप्त है। यानी आज हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके 15 जो MCQs थे आपके चैप्टर पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन उसके यहाँ पर आज डिस्कस किए हैं। और इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में भाई सेकंड पार्ट लेके आएंगे और उसमें भी नेक्स्ट के 15 क्वेश्चन और भी हैं वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं, वो भी बेहतरीन तरीके से। तो भाई इन इसको आपने देखा भाई, ये देख लिए कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो भी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो भाई वो क्लास में मिस नहीं करनी है और उसको भी कंप्लीट देखना है। डन, चलो भाई ठीक है। तो उसके बाद मैं आपको बताना चाहता हूं मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो ये मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर फ्री करवाया और कह दिया भाई बाकियों के लिए पैसा दो, तो भाई पैसा वैसा का चक्कर यहाँ कुछ नहीं है। यहाँ हर चीज़ मिलती है, बेस्ट क्वालिटी में मिलती है, ओके, और कंप्लीट मिलती है। और इसके लिए आपको किसी तरह का कोई भी बाय नाउ यानी खरीदने की जरूरत नहीं है, कोई कूपन कोड लगाने की जरूरत नहीं है, हर चीज़ हंड्रेड परसेंट फ्री है, वो भी हाई क्वालिटी एजुकेशन यानी क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं है। ओके, और यहाँ पर क्या क्या चीज़ें मिलती है, तो यहाँ आपको मिलता है, देखो यहाँ पर हमारे टॉप कोर्सेज वो क्या है, तो भाई CBSE इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम, अर्थात भाई एनसीईआरटी से रिलेटेड जो भी बोर्ड है आपके, भाई एनसीईआरटी का पूरा सिलेबस Cover किया गया है, जिसमें आपके UP board, Bihar board, चाहे CBSE board हो गया, चाहे MP board हो गया, चाहे राजस्थान बोर्ड हो गया, इस तरह के जो भी बोर्ड हैं जो एनसीईआरटी को फॉलो करते हैं, उन सब के सिलेबस यहाँ पर आपको कंप्लीट मिलेंगे। ओके, चलो भाई उसके बाद क्या है, तो उसके बाद आपको दिखता है भाई एनटीएससी ओलंपियाड, जो कि आपके कॉम्पिटिटिव लेवल के एग्जाम्स हैं उनकी भी प्रिपरेशन यहाँ पर करवाई जाती है। जैसे हम देख पा रहे हैं एनटीएससी ओलंपियाड तो हो गया, CUET, IIT JEE, NEET, UP board, Bihar board के भी स्पेशल क्लासेस हैं, spoken English, banking insurance, RRB, SSC, UPSC, JIB, CIB, इस तरह के आपके जो कॉम्पिटिटिव लेवल के एग्जाम है वो उनके सभी की प्रिपरेशन यहाँ पर करवाई जाती है। इसका मतलब भाई ये जो आपके महंगे महंगे कोर्सेज हैं, जो कि आपको पता ही होगा मार्केट में कितने महंगे कोर्सेज हैं, लेकिन यहाँ पर ये सारे कोर्सेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। क्यों भाई, बाय नाउ का ऑप्शन तो है ही नहीं, ठीक है, तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी हाई क्वालिटी के साथ आपको प्रोवाइड की जाती है। ओके, तो भाई इन चीज़ों को आपने फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव में या फिर आपकी जान पहचान में कोई भी हैं जो इनमें से कोई कोर्स कर रहे हैं या कोई भी क्लास में पढ़ते हैं, उनको ये चीज़ें सजेस्ट कीजिए जिससे भाई उनको भी इसका फ़ायदा मिल पाए। भाई आपको फ़ायदा मिल रहा है, उनको फ़ायदा मिले तो बहुत अच्छी बात होगी। ओके, तो इसी के साथ कहना चाहता हूँ, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते ही रहिए। Okay bye, thank you.